हलो दोस्तों सुवागत है आपके लिए कुछ खास है खास क्या है Ministries क्यों देखे पिछले lecture में मैंने कुछ questions डाले थे तो उसमें मुझे काफी लोगों ने कहा कि sir Ministries का करवा दीजिए क्योंकि UPSC का काफी favorite रहता है section Ministries का और especially जो बच्चे EPFO का exam देने वाले हैं जो aspirants EPFO का exam दे रहे हैं उनका तो definitely यहां से question बन ही सकता है तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा ठीक है समझ लीजिएगा क्योंकि हमारे जो है UPAC का one of the favorite questions रहता है ministry से तो सिर्फ EPFO के साथ-साथ NDA CDS और Assistant Commandant भी आपका इसमें cover होता है अमोमन देखा गया कि ministry से questions आते यहाते है तो without any further ado start करते है ठीक है पहला question है कि Department of Public Enterprise कि ministry के अंतरगरत आता है ठीक है आपको बिलकुल इसी तरीके से questions आएंगे ठीक है जी आपसे पूछ लिया जाएगा कि कौन से department कि ministry के अंतरगर आता है या कि कौन से ministry के अंतरगरत क्यों से चीज़ें है बिलकुल straight forward question होता आपको बस पता होना चाहिए तो आपको public enterprise किसके अंतरगर आता है जाता है ministry of finance के अंतरगरत ठीक है और थोड़े दिन पहले इन न्यूस भी था न्यूस में भी था तो इसके पर हमें थोड़ा से जानते हैं ठीक है अब क्या है अब जो यह हमारी 50 second report थी कि estimate committees की अब दोस्तों देखे पॉलिटी का एक और कुशन निकल के आगया estimate committee के बारे में मैंने आपको पढ़ाया हुए इसके बारे में आप revise करेंगे ठीक है और मैंने दो तीन बार अपने MCQs में भी estimate committee इसके बारे में डाला हुए तो आप estimate committee आपने देखा है तो यहां को आप इसको पढ़ना ही पढ़ना है ठीक है अब देखे जो 50 second report थी estimate committee की तीसरी लोकसभा जो थी हमारी 1962 और 1967 में उसने stress किया था एक नीड किस चीज की की setup करना है हमने centralized coordinating unit किस चीज के लिए जो की which could also make continuous appraisal for performance of public enterprises ठीक है अब इसकी विज़से क्या हुआ कि Bureau of Public Enterprises बनाया गया ठीक है कब 1965 तो Bureau of Public Enterprises जो बना है 1965 में बना है ठीक है जी chronology समझेगा और यह किस के अंतरगर आया था Ministry of Finance subsequently क्या हुआ कि इसकी reorganization हुआ ministries के departments की government of India के अंतरगर और September 1985 में Bureau of Public Enterprise को Ministry of Industry का part बना दिया गया था ठीक है फिर अब May 1999 में में क्या हुआ कि आपका Bureau of Public Enterprises को full-fledged department बना दिया था इसको क्या कहता है department of public enterprise ठीक है अब presently यह ministry of finance का part है ठीक है confused नहीं होना है ठीक है वहाँ पर आपको जैसे मैंने तो नहीं डाला है but ministry of industries का अगर आपको आता है तो confused नहीं होना है ठीक है यह part of ministry of finance है ठीक है दोस्तों अब department of public enterprise के क्या है यह nodal department है किस चीज के लिए center सारे के सारे central public sector enterprises और उनसे related जितनी भी policies है उसको बनाता है ठीक है और यह क्या है particularly policy guidelines बनाता है किस पे on performance improvement और evaluation, autonomy और finance delegation पे और personal management in central public sector enterprises ठीक है दोस्तों अगले question पे आते हैं अब department of investment and public asset management is not an agency under ministry of तो यह आपके options है ठीक है तो देखिए अब यह question के इस तरीके से बना हुआ अब देखिए Air India है हमने कई बार सुना है news में current affairs में भी रहा है कि disinvestment ठीक है और यह economy का आपके जो है उससे related है लेकिन यह quality से question आ जाते है ठीक है current affair का भी माना जा सकते है तो यह mix है तो अब यह department of investment and public asset manager जो एक non-algency है वो किस ministry के अंतरगत है वो हम देखते हैं ठीक है तो इसका answer है Department of Disinvestment जो है वो एक separate department बनाया होगा था ठीक है जी और ministry of displacement went sixth September 2001 में बनाया गया था ठीक है अब 27 में 2004 को department of disinvestment जो है उसको department of ministry of finance के अंतरगत डाल दिया गा था ठीक है department of finance के अंतरगत डाल दिया था ठीक है अब इसको तो हम किसके नाम से भी जानते है, Ministry of Disinvestment के लिए, sorry for pronunciation, ठीक है जी, अब Department of Disinvestment जो है, वो rename करके Department of Disinvestment of Public Asset Management बना दिया गया था कब, 14 April 2016 से, ठीक है, और क्या है, अब इसकी mandate क्या है, Department की, इस Department की mandate है, कि सारे के सारे matter जो है, जो की related होते है, Management of Central Government Investments, ठीक है, जो आपकी Central Government की investment होती है, किसमें in equity and जिसमें की disinvestment of equity करनी है, किसमें Central Public Sector Undertakings में, उसके matters पे इसका काफी जादा role रहता है, ठीक है जी, और सारे के सारे matters जो है, जो की related होते है, जिसके लिए through offer for sale और private placement होती है, ठीक है जी, और कोई भी mode होता है as well, जो की Central Public Sector Undertaking से related होता है, वो इसका काम रहता है, basically disinvestment का काम रहता है, या फिर selling का काम रहता है, जो भी आपके Central Public Sector Undertaking है, ठीक है दोस्तों, ये आपका quality से भी question है, current affairs से भी question है, और economy से भी question है, तो ये इसकी प्राथमिक्ता और importance बढ़ जाती है, ठीक है, next question पर आते है, तीसरा question है कि National Institute of Criminology and Forensic Science, किस ministry के अंतरगात आती है, अच्छा जब मैं आपके ये बना रहा था questions, ठीक है, तो मुझे भी काफी चीजे सेखने को मिली, ठीक है, क्योंकि मुझे बैठ के research करने पढ़ी, पढ़ी, और मुझे भी काफी, ये चीजे नई बार सुनने को मिली है, ठीक है, तो देखे, अब अब मुझे इसका पता नहीं था, तो आप अगर इस पे थोड़ा सा अगर दिमाग लाएंगे, तो आप most ही जो है, जिनों नहीं पढ़ा, वो बलेंगे, सर, criminology तो crime से related है, forensic science से related है, तो सर, ये तो ministry of law से होना चाहिए, लेकिन नहीं, ये ministry of home affairs से related है, ये भी नहीं, ये भी नरायन, National Institute of Criminology and forensic science, जिसको commonly हम National Institute of Criminology and forensic sciences के नाम से जानते है, और ये क्या है, एक central institute है, जो की criminology and forensic sciences के बारे में पढ़ाता है, और इसका कहां पर ये, ये New Delhi पे based है, ठीक है, अब ये institute जो है, ये government of India ने बनाया था, कब 1972 में, किसके अंतरकत, within the Bureau of Police Research and Development, जिसको और रेकमेंडेशन दी थी, University Grant Commission ने कि आपको ये बनाना चाहिए, तो 1972 में बनाया कहा था, ठीक है, दोस्तों, अब institute को formally हम किसके नाम से जानते थे, Institute of Criminology and forensic science, और ये 4 January 1972 को बना है, ठीक है, अब institute ने तकरीबन 41,000 officers जो है, चाहे वो पुलिस से है, जुडीशिरी से है, prison से है, prosecution से है, defense से है, custom से है, forest से है, medical से है, public sector undertaking से है, nationalized bank से है, या फिर scientist है, जो कि central or state forensic sciences से है, इनको train किया है, तो इसकी कितना ज्यादा, इसका ज्यादा महत होता है हमारी, इसलिए कि देखिए, almost सारी आपकी जो important organs है, ठीक है जी, पुलिस हो गया, forest हो गया, medical, जितनी भी है, वो इसके अंतरगर्द cover होती है, तो आप समझ सकते हैं कि इस institution की कितनी ज्यादा importance है, ठीक है, और इसके ministry of home affairs के अंतरगर्द आता है, ठीक है जी, उसके अंतरगर्द रहता है, ठीक है, law ministry के अंतरगर्द नहीं है, ठीक है, और इ Indian independent activist Jay Prakash Narayan के नाम जी के जो थे हमारे उनके नाम पर rename कर दिया था कब 2003 में, ठीक है जी, लोक नायक, उनका नाम है Jay Prakash Narayan, अब आप इसको as a history का भी question ले सकते हैं, ठीक है, हर explanation में आपको कुछ न कुछ Qs मिलते ही रहते हैं, ठीक है, चलिए, अगले question पर आते हैं, अगले question है, department for promotion of industry and internal trade, DPIIT, एक parent organ है, किसके ministry के इंतरगर्द, ministry of commerce industries, home ministry, prime minister office, none of the verb, तो आपको पता है कि industries का आया है, तो यही होगा, ठीक है, तो आगे देखते हैं, इसकी explanation, ठीक है, देखे, अब department for promotion of industry and internal trade, DPIIT, जो है, वो 1995 में बनाया गया था, और इसको फिर से reconstitute किया गया था, 2000 में, ठीक है, जी, और इसको merge कर जिया था किसके साथ, department of industrial development के साथ, ठीक है, अब earlier क्या होता है, separate ministry होती थी, किसकी अब पहले होती थी, ministry of small scale industry होती थी, फिर agro and rural industry होती थी, और फिर heavy industry और public enterprises होत ठीक होती थे, ठीक है, जो यह 1999 में थे, फिर क्या होगा कि department जो है, earlier इसको क्या कहते थे, department of industrial policy and promotion, जिसको हमने DPIIT का नाम दिया था, 2019 में, तो बड़ा ही recent है, ठीक है, अब 2018 में इससे क्या है, कि matters, जो हमारे e-commerce related matters है, वो transfer कर दिया गया थे, किस पे, to the department, and in 2019 में department को charge दे द internal trade, ठीक है, trades related, welfare of trades, आपके वेपारियों के welfare से related है, और उनके employees और start-up से है, ठीक है दोस्तो, अब role of DPIIT का क्या है, यह basically promote करता है, accelerate करता कि इसको, industrial development country की, जो हमारी आपकी, आपकी industrial development को बढ़ाना है, और facilitate करता है, investment in new and upcoming technology, और यह FDI, foreign direct investment पे भी काफी ज़्यादा फोकस कर करता है, और यह support करता है, balance development of the industry, मतलब की सारी industries को ऊपर उठाया जाए, ठीक है दोस्तो, चलिए, आगे चलते है, पांचवा question है, department of food and public distribution, किस ministry के अंतर करता है, तो इसका तो आपको पता चली ही गया होगा, ठीक है, बड़ा easy है, consumer affairs, food and public distribution के अंतर करता है, ठीक है, दोस्तो ऐसे इस type के questions के बहुत high probabilities है, सिर्फ इसके नहीं, यह 5 के 5 जो questions करा है, इसकी बहुत high probabilities है, कि ministry से questions पूछे जाते है, कि जब मैं अपने टाइम पर exams दे रहा था, दोस्तो, it was a very high probability that these sort of questions used to come, so you need to read and revise, ठीक है, चलिए, अब देखते हैं, यह क्या है, ठीक है, हमारा जो primary policy objective है ठीक है, ठीक है जी, वो क्या है, किसकी department of food and public distribution, उसका क्या है, कि तो ensure करना है food security, ठीक है जी, for the country, किस तरीके से timely and efficient procurement लानी है, और distribution करनी है food grains की, बलो कि, अगर आप देखे, फसल अगर timely procure कर ली है, और उसको आपने distribute भी कर दिया, या उसको ढंक से अपने storehouses, warehouses में संभाल है, तो वो क्या है, एक देश की धरोहर जो है, मतलब दौलत जो है, grains को माने जाता है, वो संभाली तो बहुत आगे जाते है, ठीक है, अब इसमें क्या है, this involves procurement of various food grains, ठीक है जी, building up and maintenance of food stocks, ठीक है जी, उनकी storage कैसे करनी है, moment कैसे करनी है, delivery कैसे होनी है, और distributing agencies कौन होंगे, आ इसी department के अंतरगत होता है, अब focus क्या है, इसका basically कि incentivize करना है farmers को, किस तरीके से, क्यों को fair value देनी है, उनकी produce की, ठीक है जी, किस तरीके से, हमारे पास minimum support price mechanism है, ठीक है जी, distribution of food grains, जो है वो BPL के लिए, जो families के लिए वो है, ठीक है जी, और poor households को हमने cover करना है, ताकि वो risk भुकमरी से मारना जाए, किसके अंतरगत, अंतरगत, अंतरदया अन योजना, अब यह जो मैं चीजे बोल रहा हूँ, आप सेख रहे हैं, तो pen and paper मैं बोलता हूँ, हर मेरे lecture में pen and paper, please लेके रखिये, लिखिये, और इसके बारे में, please research करिये, दोस्तो, बहुत बड़ा अंतर में देख रहे हो, यहाँ पर मग के तुरू, उसको भी research करें, ठीक है, तब ही आपके exams निकलेंगे, अगर हमारे भरोसे ही सिर्फ आप बैठे रहेंगे, तो this will be very tough, ठीक है, अब इसके साथ साथ क्या है, कि establish करते हैं, कि green banks establish करने है, कहाँ पर, जहाँ पर foods कार सेरिया है, और पंचाइती राज institutions को जो है, PDA system में लगाना है, ठीक है जी, पंचाइती राज institutions जो आपके three tier system है, ठीक है जी, अब इसके साथ साथ आपका homework है, homework क्या है कि 73rd और 74th amendment act के बारे में पढ़िये, साथ में वो committees कौन सी थी, वो उसको पढ़िये, basically आपको जहाँ से clues मलते है, आप वहाँ से उसको पढ़िये, ठीक है जी, और department जो है वो और किस चीज के लिए responsible है, ये fallacies को formulate करता है, ताकि जो कि sugar sector है हमारा, उसको कैसे control करना है, किस तरीके से, कि उसका जो fixing of fair and remunitive price जो है, वो करना है of sugar can, जो कि payable at sugar factories होगा, ठीक है, हमारे country में sugar production, चलिए अपस जोगरिफी का एक question पूछता हूँ, कि कौनसे state की सबसे ज़्यादा highest sugar production है, ठीक है जी, और सबसे ज़्यादा बनाना कौन से state वो produce करता है, और सबसे ज़्यादा coffee कौन produce करता है, कल के lecture में मैंने आपसे questions पूछे थे, तो आपने धरा-धर comment section में answers दिये थे, तो I really liked your spirit, ठीक technology की, या फिर regulation of free sale sugar है, उस पे भी है, क्योंकि एक sugar एक बहुत बड़ा market है, ठीक है, अब department जो है, और formulate करता है, policies on export and import on food grains, sugar and edible oil, ठीक है जी, तो ये सब इस department का नतर जाता है, तो I hope दोस्तों आपको थोड़ा सा idea मिल गया होगा, कि किस ताइप से ministries आपसे questions पूछे जा सकत हैं, तोड़ा सा जाके Google कर लीजी, हमारी कितनी ministries है, ठीक है, और comment section में मुझे बताए, हमारी total कितनी ministries है, ठीक है, तो अब ही इसी के लिए, इसी के साथ daily dose of politics हुआ खत्म, आज के lecture, ठीक है, मिलते हैं आपसे अगले lecture में, पढ़ते रहे हैं, revise करते रहे हैं, शभाकार, take care अयाज हैं, और सबस्टार।